चोटे हाथी का बच्चा बड़ा शेतान होता है उसको चेन से महावत बांदेता है वो चेन तोड़ने की कोशिश करता है बहुत तोड़ने की कोशिश करता है उसके घाव हो जाता है खून निकलाता है चेन तोड़ पाता है यस नो नहीं तोड़ पाता है धीरे धीर हाथी का बच्चा बड़ा होता है विशाल हाती बन जाता है अब इसको जूट की रस्ती से बांद दिया बास की बल्ली के साथ खड़ा कर दिया पेड़ नहीं साब पाओं भी खीचेगा ना तो बल्ली बाहरा आजाएगी लेकिन वो रस्ती को तोड़ पाता है यस नो इस दिर बलीव स सिस्टम आ डॉक्तर इसका इस्दिश्चेमाल कर रहे हैं पोलते हैं बहुत नो देवाया झी यह दवायी घ्लों दो दिन में एक्डम्ठीक हो जाओगे ये तुमारे लिए अम्रीका से बाई डवाय दो दिन में ठीक हो जाओगे राम सोचते आ अच्छा ऐसा दो आई काते ह तो ठीक होने वाला हो है, और दू दिन में ठीक भी हो जाते हैं, वो दवाई थी, नहीं वो दवाई नहीं थी, वो खोकली गूली थी, इसको बोलते हैं प्लसीबो एफेक्ट, it is their belief system, ये माइं इतना पावरफुल है न, इस माइंड की मदद से ये आदमी, it can break you, it can make you, you can become strongly mental, or you can become mentally strong, you can have a hopeless end, or you can have an endless hope, your belief system is right, आप जानते हैं, उस लड़की को अरुने मा सिना, यूपी के गाउं से आई थी, टेन की पट्री के नीचे उसको चेन छीनने के लिए कुछ लोगों धका दे दिया, दोने पाव प्रेन की नीचे आगे, कट गई, सारी रात वहीं पड़ी रही, कोई बचाने नहीं आ आ रहे थे उसकी स्कीन और हड्यों को, कोई नहीं आया, सुबह होई, दिल्ली अस्पिताल में लेकर आ गया उसको, और वहाँ पर आने के बाद जब उसको पता चला, मल्टीपल फ्रैक्चर उसकी पीट में आ गए, पाउं खतम हो चुगा है, सारी जिंदगी के लिए पाई अब तो दुनिया को तारीक पता लगना बाकी रह गया है, और जानते हैं, एक एक करके, ना किवल उसने मांट टेवरेश, बलकि साथू पीक दुनिया की पार कर ली, आज एंडिये गवर्मेंट पे उसको पदमश्री अवार्ड मिला है, साहब, आदमी विकलांग शरीर से ही होता है, मन से होता है, अगर मन से विकलांग हो गया, तो हमेशा के लिए विकलांग हो गया,